हेलो गाइस, आप बहुत अच्छे होंगे और बहुत ज़्यादा कंफ्यूज भी हो सकते हैं कुछ चीज़ों को लेकर। जैसे कि आपको अगर ये जानना है कि Bsc या Msc के बाद में स्पेशली लाइफ साइंसेज़ के अगर आप किसी सब्जेक्ट से करते हैं तो कौन-कौन सी पोस्ट निकलती हैं, कौन-कौन सी गवर्नमेंट अगर पोस्ट निकलती हैं तो कहाँ-कहाँ अप्लाई कर सकते हैं। बेसिकली पोस्ट का मैं आपको नाम बताने वाला हूँ। तो ये आपका गवर्नमेंट में भी हो सकता है और ये आपका प्राइवेट में भी ये पोस्ट हो सकती है। तो किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, आज इस वीडियो में हम ये सब बातें करने वाले हैं। तो अगर आपको कोई डाउट्स क्वेरीज रहे तो इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हैं और अपनी कोई भी बात जो है कमेंट करके भी बता सकते हैं। तो चलो सबसे पहले पोस्ट के साथ में मैं शुरुआत करता हूँ। आपको इसमें कुछ अच्छी अच्छी पोस्ट, छोटी पोस्ट, बड़ी पोस्ट, साइंटिस्ट लेवल की सब कुछ मैं आपको इसमें बताऊँगा। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं qc के साथ में। इसका मतलब है क्वालिटी कंट्रोल। अब क्वालिटी कंट्रोल जो है दोस्तों, क्वालिटी कंट्रोल बेसिकली एक ऐसा डिपार्टमेंट होता है, गवर्नमेंट के भी बहुत सारे संस्थानों में होता है, बड़े-बड़े लेबोरेटरीज़ में होता है, इंस्टीट्यूट्स में होता है, बड़े-बड़े इंडस्ट्रीज़ में होता है, जिसमें मान लो कोई प्रोडक्ट की अगर सिंथेसिस कर रहे हैं तो रॉ मटेरियल कैसा है उसकी क्वालिटी चेक करने के लिए एक पूरा ऑफिसर या लैब टेक्नीशियन इस तरह का क्वालिटी कंट्रोल से रिलेटेड वो बिठा देंगे, जिसमें वो सब कुछ चेकिंग करेगा क्वालिटी से रिलेटेड। तो वो qc की पोस्ट निकलती रहती हैं, BIS वगैरह में भी आती रहती हैं, FSSAI में भी आती रहती हैं, FCI में आती रहती हैं। तो ये पोस्ट इसमें आती रहती हैं और ये कुछ कॉमन है, ये सभी में इन तरह, इस तरह की पोस्ट आएंगी जितनी मैं बताने वाला हूँ, इन सब में आती रहती हैं ये पोस्ट। qc हो गया। सेकेंड नंबर पर हमारे पास में है QA, quality analysis. So basically analysis मतलब कि जब प्रोडक्ट बन गया उस टाइम पर उसको एनालाइज करना कि कैसा है। अब इसमें भी टेक्नीशियन लेवल की भी हो सकती है, ऑफिसर लेवल की भी पोस्ट हो सकती है। qc के बाद qa है। उसके बाद थर्ड है हमारे पास में एक है लेबोरेटरी टेक्नीशियन। तो लेबोरेटरी टेक्नीशियन मतलब कि लैब का भी जितना भी वर्क है वो लेबोरेटरी टेक्नीशियन के हाथ में होता है। इसमें गवर्नमेंट जॉब भी आती है। अभी मैं सैलरी के बारे में भी बताऊंगा, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना। आगे जाने से पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ ये बतानी है, अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो आपके IIT-JAM की या करना चाहते हो, अनअकैडमी के ऊपर सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो, तो आप अपने अनअकैडमी के किसी भी सब्सक्रिप्शन पर जो है वो आपको बहुत ज़्यादा छूट मिलने वाली है और IIT-JAM के सब्सक्रिप्शन पर आपको लगभग छः महीने तक का एक्सटेंशन मिलने वाला है और टोटल इसमें आप 42% तक की सेविंग्स कर सकते हैं। ये ऑफर जो है सिर्फ 12 अगस्त तक के लिए वैलिड है। तो इसमें 24 महीने पर छः महीने एक्स्ट्रा मिलेंगे आपको, 12 पर 3, 9 पर 2, 6 महीने पर 1 महीना में फ्री मिलेगा। अब आपको इसके लिए कोड यूज़ करना पड़ेगा CHALKTALK10। आप जैसे ही इस कोड को यूज़ करेंगे आपको ये बेनिफिट्स जो हैं सारे के सारे मिल जाएंगे। बहुत ज़बरदस्त ऑफर है, बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। साथ ही में जिन लोग को CUET PG की तैयारी करनी है तो उनके लिए भी एक बैच स्टार्ट हो रहा है आठ अगस्त से। तो इसमें आपको लाइव और रिकॉर्डेड लेक्चर वगैरह सारे कुछ मिल जाएंगे, मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री और लाइफ साइंसेज में। इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। कोड यूज़ करना पड़ेगा आपको CHALKTALK10। एक और है Spark Batch है IIT-JAM 2023 के लिए, बैच नाइन्थ है जो कि बारह अगस्त से शुरू हो रहा है, मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोटेक में। तो इन सभी के लिए अगर आप Subscription लेना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है और आपको कोड यूज़ करना पड़ेगा CHALKTALK10, आपको ये सारे के सारे बेनिफिट्स मिल जाएंगे। बहुत ज़्यादा छूट चल रही है। चलिए अब अपने नेक्स्ट डेजिग्नेशन के ऊपर चलते हैं। बेसिकली मैं बात कर रहा था लेबोरेटरी टेक्नीशियन के बारे में। तो लेबोरेटरी टेक्नीशियन, इसमें गवर्नमेंट vacancies निकलती हैं बहुत सारे, इवन जितने भी इंस्टीट्यूट्स हैं लाइफ साइंसेज से रिलेटेड सब में vacancies निकलती हैं लेबोरेटरी टेक्नीशियन की। एक और होती है, इसको हम बोलते हैं लेबोरेटरी एनालिस्ट। अच्छा गाइस, आपको कोई क्वेरीज रहेंगी तो इंस्टाग्राम पर फॉलो करना, और अगर आप जो है ज़्यादा मतलब कुछ ऐसे परेशान हैं, छोटा मोटा कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर वो भी पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई करता हूँ। तो एनालिस्ट की पोस्ट भी निकलती हैं, vacancies निकलती हैं, ये भी आप दे सकते हैं। चलिए ये कुछ हो गए। अब थोड़ी और अच्छी पोस्ट के बारे में मैं आपको बताता हूँ, तो अभी देखते रहिए वीडियो को, ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही है, बहुत ज़बरदस्त ज़बरदस्त पोस्ट भी आती हैं। पिछले कुछ दिनों में थोड़ा सा मतलब ये है कि कह सकते हैं हाँ नहीं निकली हैं, सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए। आप लोग भी ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कर सकते हैं गवर्नमेंट को टैग करके कि vacancies निकालो, हमें जॉब चाहिए। तो एल ए के बारे में बात होगी, लेबोरेटरी एनालिस्ट। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कुछ ऑफिसर रैंक की पोस्ट भी गाइज इसमें आती हैं, ऑफिसर लेवल की पोस्ट। अगर आपने अपना Bsc कर लिया, लाइफ साइंस सी बी जेड से कर लिया, फूड टेक से कर लिया, माइक्रो से कर लिया, बायोटेक से कर लिया, बायोमेडिकल से कर लिया, एग्रीकल्चर से कर लिया, तो कुछ आपको ऑफिसर रैंक की पोस्ट भी होती हैं जो आपको, अ, देखने के लिए मिलेंगी इसमें। उसमें बताता हूँ, सबसे कॉमन एग्जांपल के साथ में बताता हूँ, जैसे कि cfso की पोस्ट थी, हालांकि ग्रेजुएशन वाले इसको दे सकते थे, इसमें एक्सपीरियंस मांगा था उन्होंने, एफ एस एस आई में ये पोस्ट निकली थी, दो साल का लगभग उन्होंने एक्सपीरियंस मांगा था। तो central food safety officer, officer rank की पोस्ट है, ज़बरदस्त पोस्ट है। इसमें सैलरी भी लगभग अराउंड एट्टी के के आसपास शायद से इसमें सैलरी थी, मुझे पूरा ध्यान नहीं है, आप लोग जाके एफ एस आई पे चेक कर सकते हो। मैंने दिया था ये एग्ज़ाम तो मुझे इसलिए पता है, इसका आइडिया है, बहुत ज़बरदस्त पोस्ट थी। ऐसे हो गया, इसमें सारे लाइफ साइंसेज वाले एलिजिबल थे। एक होती है A F O agriculture field officer, ये भी काफ़ी ज़बरदस्त पोस्ट है, इसमें भी सैलरी मतलब इसमें भी जो है एक लाख तक जाती है सैलरी, लाखों में चली जाएगी कुछ दिन में, और इसमें भी लैक्स में आपको सैलरी आराम से मिल जाएगी। और ऑफिसर रैंक की पोस्ट है, तो ऑफिसर रैंक की पोस्ट भी बहुत ज़्यादा निकलती हैं। जैसे मैं बता रहा था अभी, क्वालिटी कंट्रोल ऑफिसर भी हो सकता है, क्वालिटी एनालिसिस ऑफिसर भी हो सकता है, तो ऑफिसर रैंक की पोस्ट भी निकलती है। इसके ऊपर मैंने वीडियोस भी बनाए हुए हैं, आप मेरे चैनल पर सर्च कर सकते हैं कि जो है आपको जॉब कैसे ढूंढनी है, कि नोटिफिकेशन कहाँ से मिलेगा आपको जॉब का। मेरे चैनल पर आप ऐसे सर्च कर लेना कि how to find government job, slash लगा देना Chalk Talk tutorials, तो आपको मेरा वीडियो मिल जाएगा।
उसके बाद में क्या है बच्चे लोग, साइंटिस्ट लेवल की पोस्ट निकलती है। अच्छा देखो आप लोग बच्चे नहीं हो, बड़े हो, जॉब ढूंढ रहे हो, लेकिन मुझे बच्चों को पढ़ाने की आदत है तो मेरे मुँह से वही निकलता है, तो सॉरी फॉर दिस। तो साइंटिस्ट लेवल की पोस्ट भी बहुत सारी निकलती है। अब साइंटिस्ट ऐसे निकलता है, कुछ साइंटिस्ट पोस्ट Msc लेवल के लिए निकलती हैं, कुछ पीएचडी वालों के लिए निकलती हैं। तो इसमें ऐसे होता है, साइंटिस्ट जो है ए हो गया, साइंटिस्ट बी हो गया, साइंटिस्ट सी हो गया, तो इनका थोड़ा-थोड़ा लेवल अलग है और इनकी सैलरी में भी थोड़ा-थोड़ा फ़र्क होता है, लेकिन आपको लाइफ साइंसेज के फील्ड में इस तरह के jobs जो हैं देखने के लिए मिल जाएंगे बहुत ईजीली। तो आप प्रिपरेशन कर सकते हैं इस तरह की jobs के लिए भी। अच्छा गाइज, अगर आप अभी भी इतना ज़्यादा कंफ्यूज हैं कि आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है कि आप क्या करें, कैसे करें, मतलब कुछ भी कंफ्यूजन है, अगर आप एक दो क्वेश्चन हैं आपको तो आप इंस्टाग्राम पर मुझसे पूछ सकते हैं। लेकिन अगर आपको बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन है तो आप सिंपली क्या कर सकते हैं, आप अपना जो है करियर गाइडेंस के लिए स्लॉट बुक कर सकते हैं। लेकिन ये जो आपको पूरी कंप्लीट करियर गाइडेंस मिलेगी दोस्तों, ये थोड़ा सा पेड है क्योंकि इसमें टाइम लगता है काफ़ी ज़्यादा, सब कुछ एक्सप्लेन करने में आपको एक घंटा लग जाएगा मुझे एक्सप्लेन करने में, तो इसलिए हमने इसके थोड़े से चार्जेस रखे हैं फोर नाइन्टी नाइन। तो इसमें फोर नाइन्टी नाइन में आपको सब कुछ एक्सप्लेन किया जाएगा, कौन सी जॉब है, कहाँ कब निकल रही है, आपको लिंक्स प्रोवाइड कराए जाएंगे गवर्नमेंट jobs के, बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट्स के, कहाँ कब कौन सी जॉब आ रही है, करियर्स क्या-क्या ऑप्शंस हैं, सब कुछ इसमें बताया जाएगा। लेकिन जिसको सिर्फ एक दो क्वेश्चन है वो इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकता है और पूरा पेड गाइडेंस के लिए आप इस नंबर पर टेक्स्ट कर सकते हैं। तो साइंटिस्ट लेवल की पोस्ट हो गई, प्लस और भी कुछ पोस्ट होती हैं जिनको हम बोलते हैं यंग प्रोफेशनल्स। यंग प्रोफेशनल्स तो ये भी होती है, मतलब कि मल्टीटास्किंग के लिए होते हैं, लाइक ऑफिस में आ, बहुत तरह के अलग-अलग तरह के, के काम होते हैं, तो इसमें कुछ लोगों को हायर कर लेते हैं कि वो कुछ भी सारे काम कर सके, हर तरीके का काम कर सके, मल्टीटास्किंग इसमें होती है। लेकिन हालांकि ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर प्रोफेशनल्स की जॉब जो होती हैं ये ज़्यादा होती हैं। इसमें एक जॉब और होती है, जैसे कि इसमें होती हैं रिसर्च एसोसिएट होती हैं, रिसर्च एसोसिएट की जॉब होती है, रिसर्च असिस्टेंट की जॉब होती है, तो ये भी jobs हैं, इसके लिए भी पोस्ट निकलती रहती हैं। तो मैं ये सारी पोस्ट के नाम बता रहा हूँ, डेजिग्नेशन बता रहा हूँ, ये सब आप जो है इनके बारे में सर्च कर सकते हैं। एक और है, जैसे कि अगर हम बात करें थोड़ा सा कि इस फील्ड में टीचिंग से रिलेटेड भी ऑब्वियसली jobs निकलती हैं। टीचिंग से रिलेटेड अगर आपने बीएड किया हुआ है तो आप जो है जैसे कि टी ई टी वगैरह का एग्ज़ाम है, पी जी टी वगैरह का एग्ज़ाम है, वो भी दे सकते हैं, आप टीचिंग लाइन में जा सकते हैं। अगर आपने पी एच डी किया हुआ है और या फिर आपने C S I R NET qualify कर लिया है तो आप एकेडमिक्स में जा सकते हैं, आपको पी एच डी करने के लिए फेलोशिप भी मिल सकती है, वो भी एक जॉब की तरह ही हम उसको काउंट करते हैं। तो ये हो गया। इसके ऊपर C S I R NET के ऊपर तो मेरी बहुत सारे वीडियोज़ हैं, वो भी जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। ओके गाइस, तो इसके बाद में ये कुछ चीज़ें हो गई, कुछ मैंने आपको पोस्ट के नाम बता दिए, कुछ designations के नाम बता दिए। स्टिल अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है, ज़्यादा आप कन्फ्यूजन, ज़्यादा कन्फ्यूजन में है तो आप अपना पेड गाइडेंस भी ले सकते हैं, जिसमें हम आपको कम्प्लीटली सब कुछ एक्सप्लेन करेंगे। आप इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं मुझे, कुछ अगर आपको बहुत छोटी मोटी सी क्वेरीज है तो मैं वहाँ आपको रिप्लाई कर सकता हूँ। थोड़ा सा लेट ज़रूर हो सकता है लेकिन मैं रिप्लाई कर देता हूँ। तो guys this was all about कि क्या क्या पोस्ट हैं, क्या क्या डेजिग्नेशन है, तो आप इन सब के बारे में जान सकते हैं। चलो thanks for watching this video.